भले ही सरकार के द्वारा भ्रष्टचार रोकने के लिए तमाम तरखे प्रयास कर रही हो लेकिन पुलिस थानों में होने वाले भ्रष्टचार किसी सच्छुपे नहीं है एक बार फिर फर्यादी ने थाने पहुंचे तो बिना जेब धीली की ये बाहर नहीं आ सकता एक ऐसा ही आरोप लगाते हुए ब्रष्ट ने उपजिला अधिकारी मौट से पुलिस कर्मी के शिकायद की है जनपर जहासी की तैसिक मौट से सामनी आया है जहां संपूर समाधान दिवस पर आई एक ब्रष्ट ने अधिकारियों से शिकायद करते हुए सम्थर्थाना में त खेत में धान का पौधा लगवा रहा था तभी थाना सम्थर में तैनात एक दरोगा ने आकर उसे धमकाया और खेत से धान में लगाने वाले से मना कर दिया आरोप है की दरोगा ने उसे खेती करने के एवज में 10,000 की रुपाई की मांग की है इसके अलावा भी ब्रध ने जूटे मुकत में फसाने की धमकी देने के आरोप लगाए हैं इस मामले में अपर पलिसदीक शेक ग्रामेड गोपिनाच सुनी ने थाना अध्यक शम्तर से चौब्स गंटे में इसकी जाज कर रिपोर्ट मांगी है हुआ हाँ में है बोट कीशते हैं और यहाँ मौनसरप साब कीशते हैं और फिर एक प्ख्ये मेरे पक्स में को कदमा हो गया जब मैं धान लगाने गया थो दूसरी किसी पारटी के कहने पे Έा है कौन से थाने के संथर यहाँ है एसाई जो है छोटे दरोगा कौन से थाने के हैं सम्थार वो यहां आए गाहों में रोक गए हमसे बोले कागज लिया हम सारे कागज उनको दिया है बोले मेरी समझ मने न्यारिया है कागज फिर उन्होंने को लाया आके लिए मैं बोले हमको 10,000 रुपया दो तो तुम धान हो जाएगा हम दोनों पार्टी में बंद कर देंगे तो तुम पैसे नहीं जारे तुम कोम किसी केस में हसा देंगी जगी तो आपने सिखायत कर दी है हाँ अभी सिखायत कर गया रहे कहां पर करी है आपने शिल जवर्थाए यह श्पाल के साथ प्रग्या सिंह राजपूत क जीवन के सपनों को करे साकार बेहतर सिख्षा ही है तरक्की का अधार सिख्षा के साथ देश को बढ़ाएं उन्नती के मार्ग पर यही है हमारी संसकार स्री रावतपूरा सरकार ग्रूप आफ इंसिटीटूशन आरी उन्नाव बाला जिमार्ग जहांसी एम फार्मा, बी फार्मा, डी फार्मा, नर्सिंग, बी एड, डी एल एड, बी ए, आई टी आई के साथ काई प्रोफेशनल एजुकीशन के लिए आज जी अड्मिशन ले आईस